दोस्तों आज की इस वीडियो लों बात करेंगे LAT Keyword Colorful Light Application के बारे में यह application है क्या और इसे यूज करने का सही तरीका क्या है दोस्तों एक तरह का keyword application है जिसकी मदद से जैसे क्या है कि हमारे जो keyword normal सा keyword आता है जैसे हमें यह normal सा keyword है ठीक है ना अब इस keyword को हम थोड़ा यूनिक सा lighting वाला LAT light सब आएगा इस type का हम बना सकते हैं जैसे अभी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का LAT light सेट कर सकते हैं अपने keyword में देखिए कितना खुल-खुल सा keyword सो कर रहा है ठीक है ना अभी तक इस application को पांच क्रोड से ज्यादा लोग ने डाउनोड किया है और 4.3 की rating मिली हुई है तो अभी देखिए आप सबसे पहले हम इस application को open करते हैं तो सबसे पहले आपको ऐसा कुछ interface हो करेगा यहां processing complete होने तक wait करेंगे यहां पर जैसा यह processing complete हो जाएगा तो हम लोग यहां से continue to app पे क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे आपको next पे क्लिक करना है और जो भी मैं आपको permission बता रहा हूं उसको select करते जाना देखिए यहां पर current theme में आपको यह वाला option set करना है या फिर यह ओला ठीक है करेंट करना होगा ठीक है कांटिनू पर क्लिक करना है और आगे बढ़ जाना है अब देखिए यहां पर बहुत सारे थीम आपको यहां पर शोक कर रहे हैं अब अपनी च्वाइस के साब से जीस भी टाइप के आपको थीम चाहिए उसको आपको select करना होगा तो अभी के लेता हूं तो चली सपूद्यत मैं यहां पर यह लाइन वाला टाइगर वाला जैगवार वाला इसको ले लेता हूं ठीक है आप यहां पर डाउनलोड फोर फ्री ऑला अप्शन पर क्लिक कर देना है और यह डाउनलोड हो चुका है अब आपको एक्टिवेट एलेडी पर पर चुका है अब यहां से हम कुछ भी टाइप करके सकते हैं हमारा कीवर्ड फूरी तर से चेंज भी हो चुका है इस तरह से देख रहा है यह automatic change भी हो रहा है जितनी बार हम टाइट कर बेज रहे हैं देखिए automatic color change होता जा रहा है ठीक है इसके अलावा इससे में सब कुछ मिलेगा आपको emoji theme हर एक चीज को आपको change करने का मौका मिलेगा देखिए यह automatic यहाँ पर change हो रहा है अभी green हो गया तो कभी red होगा तो कभी yellow होगा तो इस तरह से automatic यहाँ पर gradient color change होता रहा है ठीक है तो easy to use application है आप बहुत ही आसानी से इस application को use कर सकते हैं